हेलो एवरीवन, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ इंस्टेंट हेल्दी और बहुत ही टेस्टी nasta की रेसिपी। आज हम आलू, सूजी और गेहूं के आटे से एक बहुत ही डिलीशियस nasta बनाएंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक आलू के छिलके को निकाल लिया है। अब इसे इस तरीके से ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। सभी आलू को हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। थोड़े बारीक चॉप किए हुए शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। एक ग्रेट किया हुआ गाजर ऐड कर देंगे। एक बारीक चॉप किया हुआ प्याज, थोड़े बारीक चॉप किए हुए टमाटर, एक बाउल हम यहाँ पर रवा यानी कि सूजी ऐड कर देंगे। एक बाउल गेहूं का आटा ऐड कर देंगे। 2 टेबलस्पून के करीब besan ऐड कर देंगे। हाफ बाउल दही ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार। 1.5 टीस्पून के करीब धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। आप अपने चॉइस की कोई भी वेजीज इसमें ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी powder, half tea spoon chaat masala add कर देंगे। अब हम एक तड़का प्रिपेयर कर लेते हैं। 2 टेबलस्पून तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। हाफ टी स्पून राई को अच्छे से क्रैकल हो जाने देंगे। 1 टीस्पून सफ़ेद तिल ऐड कर देंगे, क्रैकल हो जाने देंगे। फ्लेम ऑफ कर देंगे। 1/4 टीस्पून हींग ऐड कर देंगे। बारीक चॉप किया हुआ करी पत्ता, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स दे देंगे। तड़के को बैटर में पोर कर देंगे। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक सेमी थिक सा बैटर रेडी कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को, तो ऐसी ही यूनिक रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें और इसे शेयर करना ना भूलें। ये एक इंस्टेंट रेसिपी है, घर में अवेलेबल कम ही सामान में आप फटाफट से इसे इंस्टेंटली बनाकर खा सकते हैं और टेस्ट में ये बहुत ही बेहतरीन बनती है। आप देख सकते हैं बैटर हमारा रेडी है। कंसिस्टेंसी आपको ऐसी ही रखनी है। अब हम बैटर को 15 से 20 मिनट रेस्ट होने के लिए रख देंगे। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर 1/4 टीस्पून के करीब बेकिंग सोडा ऐड कर दूंगी। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स दे देंगे। बैटर हमारा रेडी हो चुका है।
अब मैं यहाँ पर एक नॉन स्टिक पैन ले रही हूँ। 2 टेबलस्पून तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। अब हम थोड़े सफ़ेद तिल स्प्रिंकल कर देंगे पैन में। 1 से 1.5 कलछी बैटर पोर कर देंगे। बैटर को इवनली स्प्रेड कर देंगे। बैटर को हमें थोड़ा थिक ही स्प्रेड करना है। अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे ढककर एक तरफ अच्छे से कुक हो जाने देंगे। आप देख सकते हैं एक तरफ कुक हो चुका है। थोड़ा तेल पोर कर देंगे। पलट कर दूसरी तरफ भी अच्छे से कुक कर लेंगे। ये एक instant nasta है, आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई दें। ट्रस्ट में आपको ये बहुत पसंद आएगा। आप इसे चटनी या सॉस के साथ गर्मा गर्म बनाकर सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको। इस तरीके से प्रेस कर देंगे। अब हम इसे ढक कर अच्छी तरीके से दूसरी तरफ भी कुक कर लेंगे। हमारा इंस्टेंट आलू, सूजी और गेहूं के आटे का नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसे गर्मा गर्म निकाल कर सर्व कर ले। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। Thank you so much for watching this video.